नमस्कार, मैं हूं ब्रजेश कुमार सिंह और देखना शुरू कर चुके हैं B news. आज मैं बता दूं, देवरिया जनपद में 2012 में एक सर्कस आई थी, उसके बाद से 2024 तक किसी तरह का कोई सर्कस लोगों को देखने को नहीं मिला। लेकिन देवरिया जनपद के कुछ वो जो नया है, जो यंग है, जो बच्चे हैं, उन्हें नहीं पता कि सर्कस होती क्या है और सर्कस में क्या क्या दिखाए जाते हैं, उसके बारे में आज हम बताने वाले हैं। क्योंकि देवरिया जनपद में आपने तमाम प्रदर्शनी देखा होगा, लेकिन ये जो सर्कस है विदेशी, यहाँ विदेशी कलाकार इसमें अपने जो कला का प्रदर्शन करने वाले हैं और यहाँ पर जो तमाम सुविधाएं हैं और यहाँ पर आने वाले लोगों को क्या क्या दिखाया जा रहा है, कैसे वह यहाँ पर आएंगे और कब से कब तक यहाँ पर सर्कस की संचालित होती है, आखिर इसमें क्या क्या है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। उससे पहले आपको बता दें कि ये प्रबंधक है जिनके द्वारा ये सर्कस का आयोजन किया गया है, यहाँ पर तमाम सुविधाएं लागू की गई है। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपने ये सर्कस क्यों देवरिया ही चुना, क्या वजह रहा है?
देवरिया हमारे बहुत पुराना शहर है। हम पहले भी देवरिया में 4 बार सर्कस लगा चुके हैं।
कब कब सर्कस लगाए थे आप लोग?
2005 में, 2007 में, फिर 2012 हमारा लास्ट लगा हुआ था। उसके बाद फिर बीच में लॉकडाउन लग गया, सर्कस बीच में बंद हो गया था। बहुत पारिश्रमिक से हम लोगों ने फिर दोबारा इसको स्टैंड किया, खड़ा किया, ताकि एक सांस्कृतिक प्रोग्राम है, पारिवारिक शो है, जिम्नास्टिक प्रोग्राम है। आजकल ये लुप्त होते जा रहा है।
अच्छा, इस सर्कस को जो लोग देखने आएंगे, क्यों यहाँ आएंगे, क्या वजह है कि यहाँ पर आप लोग देखने आएंगे आपको?
सर्कस एक पारिवारिक शो है, सर्कस एक जिम्नास्टिक शो है। ये एक प्रैक्टिकल जो है आप बैठ के पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। एक एजुकेशन का पार्ट है सर्कस, एक जिम्नास्टिक शो है। और हमारे पास विदेशी कलाकार हैं, साउथ अफ्रीका के, केनिया के कलाकार हैं। सर्कस में भरपूर आनंद ले सकते हैं। छोटे छोटे भावना, छोटे छोटे जोकार है जो बच्चों को भरपूर आनंद दे सकते हैं। इसको देखिए, हम तो जनता से यही प्रार्थना करते हैं जो आप लोग आइए, बच्चे को दिखाइए एक बार सर्कस, क्योंकि सर्कस अब मुझे लग रहा है भविष्य में सर्कस रह ही नहीं जाएगा। ये परिस्थिति है सर्कस वाले का।
ये सर्कस आपकी कब से कब तक चल?
सर्कस का रोजाना 3 शो होता है, 1 बजे, 4 बजे और शाम को 7:30 बजे।
सबसे बड़ी मुद्दा है थी सुरक्षा। सुरक्षा को लेकर और जो लोग अपने चार पहिया वाहन, दो पहिया वाहन से दूर से गांव से आएंगे, उनके लिए आपने क्या व्यवस्था किया है?
सर्कस के सामने हमारा निजी पार्किंग लगा हुआ है, पार्किंग में सारी बंदोबस्त है। हमारे लड़के गार्ड लगे हुए हैं, सब सुरक्षा देखते हैं।
महिलाओं की सुरक्षा को लेकर
महिला को सुरक्षा के लिए हमारे पास अंदर जो बैठने का व्यवस्था है, साथ में सुरक्षा है, हमारे गार्ड लगे हुए हैं। अंदर टिकट लेके एंट्री गेट, सब अलग अलग टिकट का अलग अलग एंट्री गेट बना हुआ है, ताकि पब्लिक को किसी तरह का असुविधा ना हो, अंदर जाके उनको ढूंढने की जरूरत ना पड़े गेट कहाँ पे है। सारे बंदोबस्त है हमारे। बाजू में कैंटीन है, हमारे पब्लिक को कोई असुविधा नहीं है, कुछ खाना पीना चाहे तो पब्लिक ले सकते हैं।
अगर टिकट की बात करें तो आपके यहाँ टिकट की क्या प्राइस है? और
टिकट हमारे 3 क्लास का, 3 श्रेणी का रखा गया है। पहला फर्स्ट रो 5 लाइन होती है 300 रुपया की, उसके बाद 5 रो के बाद होती है 200 रुपया, उसके बाद होती है हमारे 100 रुपये। 3 क्लास का टिकट रखा गया है।
अंदर पंखा कूलर की बंदोबस्त है। गर्मी को देखते हुए, पब्लिक जनता को देखते हुए, उनके सारे सुविधा को देखते हुए हम लोगों ने ये प्रोग्राम अपने जितने अपने से हो सके उतने तरीके से हम लोग चलाने की कोशिश करें।
हमारे माध्यम से देवरिया के लोगों को और आसपास के जनपद के लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे और अपने लिए क्या कहना चाहेंगे?
हम ये संदेश देना चाहते हैं जनता से, बहुत साल बाद सर्कस आए हैं, तो सर्कस बार बार नहीं आते हैं, बहुत साल बाद आए हैं, तो आप लोग आइए, इसका आनंद उठाइए, अपने बच्चे को दिखाइए कि सर्कस होता क्या चीज़ है। ये पूरा पारिश्रमिक मेहनत का चीज़ है इसमें।
ये जो सर्कस चला है इसके पार्ट हम वीडियो आपको दिखा देंगे, लेकिन और ये जानना चाहते हैं कि ये जो आपने जो सर्कस लगाया है कितना पुराना और देश में चौथा स्थान है आपकी सर्कस की?
ये बहुत पुराना सर्कस है। तो मेरा नाम जोकर पिक्चर में जेमिनी सर्कस था, मेरे बहुत पुराना सर्कस है, लेकिन उस टाइम की दौर अलग थे। अब वो सर्कस का क्रेज नहीं रह गया है, जब से जानवर चला गया तब से सर्कस का क्रेज नहीं रह गया।
लेकिन देश में कितने सर्कस बचे हुए हैं?
अब गिने चुने सर्कस बचे, 4-5 सर्कस गिने चुने बचे, बस पूरे पूरे गिने चुने 4-5 सर्कस बचे हुए हैं।
बस पूरे देश में 4 से 5 हैं। और आप परफॉर्मेंस की बात करें तो आपने कहाँ कहाँ तक परफॉर्मेंस किया इस सर्कस के?
तो पूरे इंडिया में हम लोग घूमते रहते हैं, सब जगह, नहीं बाहर नहीं है, पूरे इंडिया में हम लोग घूमते रहते हैं सब जगह, एक एक जगह एक एक महीना प्रोग्राम होता है हमारा।
देश से बाहर भी कहीं? ठीक है, ठीक है, ठीक है। यह है देवरिया जनपद में जो लगी है जेमिनी सर्कस। का कहना है कि देश में मात्र 5 सर्कस ही बचे हैं, जिसमें पांचवा में से ये भी एक जेमिनी सर्कस है जिसे लोग काफ़ी पसंद करते हैं। अगर आप भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने घरों से निकले, अपने बच्चों के साथ आएँ, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ दिखाई जा रही है, जो खेल दिखाई जा रही है, आपके बच्चों की मानसिकता के लिए और आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा और कुछ पल के लिए आपको सुकून मिलेगा। मिलते हैं फिर नई जानकारी और नई खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।